आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आंसुओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कथा सागर में। दोस्तों, आज मैं आप सब लोगों के लिए प्रेमचंद जी की लिखी कहानी अमृत लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ कहानी आपको पसंद ज़रूर आएगी। अगर कहानी पसंद आती है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही अपने विचार मुझसे कमेंट सेक्शन में साझा ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस छोटी सी कहानी की शुरुआत करते हैं। मेरी उठती जवानी थी जब मेरा दिल दर्द के मज़े से परिचित हुआ। कुछ दिनों तक शायरी का अभ्यास करता रहा और धीरे धीरे इस शौक ने तल्लीनता का रूप ले लिया। सांसारिक संबंधों से मुंह मोड़कर अपनी शायरी की दुनिया में आ बैठा और तीन ही साल की मश्क ने मेरी कल्पना के जौहर खोल दिए। कभी-कभी मेरी शायरी उस्तादों के मशहूर कलाम से टक्कर खा जाती थी। मेरे कलम ने किसी उस्ताद के सामने सर नहीं झुकाया। मेरी कल्पना एक अपने आप बढ़ने वाले पौधे की तरह छंद और पिंगल की कैदों से आज़ाद बढ़ती रही और ऐसे कलाम का ढंग निराला था। मैंने अपनी शायरी को फारस से बाहर निकालकर यूरोप तक पहुंचा दिया। ये मेरा अपना रंग था। इस मैदान में न मेरा कोई प्रतिद्वंदी था, न बराबरी करने वाला। बावजूद इस शायरों जैसी तल्लीनता के मुझे मुशायरों की वाह वाह और सुभान अल्लाह से नफरत थी। हाँ, काव्य रसिकों से बिना अपना नाम बताए हुए अक्सर अपनी शायरी की अच्छाइयों और बुराइयों पर बहस किया करता। तो मुझे शायरी का दावा न था, मगर धीरे धीरे मेरी शोहरत होने लगी और जब मेरी मसनवी दुनियाए हुस्न प्रकाशित हुई तो साहित्यिक दुनिया में हलचल सी मच गई। पुराने शायरों ने काव्य मर्मज्ञों की प्रशंसा कृपणता में पोथे के पोथे रंग दिए हैं, मगर मेरा अनुभव इसके बिल्कुल विपरीत था। मुझे कभी-कभी ये ख्याल सताता कि मेरे कदरदानों की ये उदारता दूसरे कवियों की लेखनी की दरिद्रता का प्रमाण है। ये ख्याल हौसला तोड़ने वाला था। बहरहाल जो कुछ हुआ, दुनियाए हुस्न ने मुझे शायरी का बादशाह तो बना दिया। मेरा नाम हर एक ज़बान पर था, मेरी चर्चा हर एक अखबार में थी। शोहरत अपने साथ दौलत भी लाई। मुझे दिन रात शेर व शायरी के अलावा और कोई काम न था। अक्सर बैठे बैठे रातें गुजर जाती और जब कोई चुभता हुआ शेर कलम से निकल जाता तो मैं खुशी के मारे उछल पड़ता। मैं अब तक शादी ब्याह की कैदों से आज़ाद था, या यूँ कहिए कि मैं उसके उन मज़ों से अपरिचित था जिनमें रंज की तलखी भी है और खुशी की नमकीनी भी।
अक्सर पश्चिमी साहित्यकारों की तरह मेरा भी ख्याल था कि साहित्य के उन्माद और सौंदर्य के उन्माद में पुराना बैर है। मुझे अपनी ज़बान से कहते हुए शर्मिंदा होना पड़ता है कि मुझे अपनी तबीयत पर भरोसा न था। जब कभी मेरी आँखों में कोई मोहिनी सूरत घूम जाती तो मेरे दिल दिमाग पर एक पागलपन सा छा जाता। हफ्तों तक अपने को भूला हुआ सा रहता। लिखने की तरफ़ तबीयत किसी तरह न झुकती। ऐसे कमज़ोर दिल में सिर्फ़ एक इश्क की जगह थी। इसी डर से मैं अपनी रंगीन तबीयत के खिलाफ आचरण शुद्ध रखने पर मजबूर था। कमल की एक पंखुड़ी, श्यामा के एक गीत, लहलहाते हुए एक मैदान में मेरे लिए जादू का सा आकर्षण था। मगर किसी औरत के दिल फरेब हुस्न को मैं चित्रकार या मूर्तिकार की बेलौस आँखों से नहीं देख सकता था। सुंदर स्त्री मेरे लिए एक रंगीन कातिल नागिन थी, जिसे देखकर आँखें खुश होती हैं, मगर दिल डर से सिमट जाता है। खैर, दुनियाए हुस्न को प्रकाशित हुए दो साल गुजर चुके थे। मेरी ख्याति बरसात की उमड़ी हुई नदी की तरह बढ़ती चली जाती थी। ऐसा मालूम होता था जैसे मैंने साहित्य की दुनिया पर कोई वशीकरण कर दिया है। इसी दौरान मैंने फुटकर शेर तो बहुत कहे, मगर दावतों और अभिनंदन पत्रों की भीड़ में मार्मिक भावों को उभरने ना दिया। प्रदर्शन और ख्याति एक राजनीतिज्ञ के लिए कोड़े का काम दे सकते हैं, मगर शायर की तबीयत अकेले शांति से एक कोने में बैठकर ही अपना जौहर दिखलाती है। चुनाचे मैं इन रोज़ बरोज़ बढ़ती हुई बेहुदा बातों से गला छुड़ाकर भागा और पहाड़ के एक कोने में जा छिपा। नैरंग ने वहीं जन्म लिया। नैरंग के शुरू करते ही मुझे एक आश्चर्यजनक और दिल तोड़ने वाला अनुभव हुआ। ईश्वर जाने क्यों मेरी अकल और मेरे चिंतन पर पर्दा पड़ गया। घंटों तबीयत पर ज़ोर डालता, मगर एक शेर भी ऐसा ना निकलता कि दिल फड़क उठे। सूझते भी तो दरिद्र, पिटे हुए विषय, जिनसे मेरी आत्मा भागती थी। मैं अक्सर झुंझला कर उठ बैठता, कागज़ फाड़ डालता और बड़ी बेदिली की हालत में सोचने लगता कि क्या मेरी काव्य शक्ति का अंत हो गया है। क्या मैं वो खजाना जो प्रकृति ने मुझे सारी उम्र के लिए दिया था, इतनी जल्दी मिटा दिया? कहाँ वो हालत थी कि विषयों की बहुतायत और नाजुक ख्यालों की रवानी कलम को दम नहीं लेने देती थी। कल्पना का पंछी उड़ता तो आसमान का तारा बन जाता था। और कहाँ अब ये पस्ती, ये करुण दरिद्रता। मगर इसका कारण क्या है? ये किस कसूर की सजा है? कारण और कार्य का दूसरा नाम दुनिया है। जब तक हमको क्यों का जवाब ना मिले, दिल को किसी तरह सब्र नहीं होता। यहाँ तक कि मौत को भी इस क्यों का जवाब देना पड़ता है। आखिर मैंने एक डॉक्टर से सलाह ली। उसने आम डॉक्टरों की तरह आबो हवा बदलने की सलाह दी। मेरी अकल में भी ये बात आई कि मुमकिन है नैनीताल की ठंडी आबो हवा से शायरी की आग ठंडी पड़ गई हो।
छह महीने तक लगातार घूमता फिरता रहा। अनेक आकर्षक दृश्य देखे, मगर उनसे आत्मा पर वो शायराना कैफियत न छाती थी कि प्याला छलक पड़े और खामोश कल्पना खुद ब खुद चहकने लगे। मुझे अपना खोया हुआ लाल न मिला। अब मैं ज़िंदगी से तंग था। ज़िंदगी अब मुझे सूखे रेगिस्तान जैसे मालूम होती, जहाँ कोई जान नहीं, ताजगी नहीं, कोई दिलचस्पी नहीं। हरदम दिल पर एक मायूसी सी छाई रहती और दिल खोया खोया रहता। दिल में ये सवाल पैदा होता कि क्या वो चार दिन की चांदनी खत्म हो गई और अंधेरा पाक आ गया। आदमी की संगत से बेजार, हम जिन्स की सूरत से नफरत, मैं एक गुमनाम कोने में पड़ा हुआ ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा था। पेड़ों की चोटियों पर बैठने वाली चिड़िया क्या पिंजरे में ज़िंदा रह सकती हैं? मुमकिन है कि वो दाना खाए, पानी पिए, मगर उसकी ज़िंदगी और मौत में कोई फ़र्क नहीं है। आखिर जब मुझे अपनी शायरी के लौटने की कोई उम्मीद नहीं रही तो मेरे दिल में ये इरादा पक्का हो गया कि अब मेरे लिए शायरी की दुनिया में मर जाना ही बेहतर होगा। मुर्दा तो हूँ ही, इस हालत में अपने को ज़िंदा समझना बेवकूफ़ी है। आखिर मैंने एक दिन कुछ दैनिक पत्रों को अपने मरने की खबर दे दी। उसके छपते ही मुल्क में कोहराम मच गया, एक तहलका पड़ गया। उस वक्त मुझे अपनी लोकप्रियता का कुछ अंदाज़ा हुआ। ये आम पुकार थी कि शायरी की दुनिया की किश्ती मंझधार में डूब गई, शायरी की महफिल उखड़ गई। पत्र पत्रिकाओं में मेरे जीवन चरित्र प्रकाशित हुए, जिनको पढ़कर मुझे उनके एडिटरों की आविष्कार बुद्धि का कायल होना पड़ा। ना तो मैं किसी रईस का बेटा था और ना मैंने रईसी की मसनद छोड़कर फ़कीरी अख्तियार की थी। उनकी कल्पना वास्तविकता पर छा गई थी। मेरे मित्रों में एक साहब थे, जिन्हें मुझसे आत्मीयता का दावा था। मुझे पीने पिलाने का उन्होंने प्रेमी बना दिया था। जब वो कभी मुझसे मिलते, उन्हें मेरी आँखें नशे से लाल नज़र आती। अगरचे इसी लेख में आगे चलकर उन्होंने मेरी इस बुरी आदत की बहुत हृदयता से सफ़ाई दी थी, क्योंकि रूखा सूखा आदमी ऐसी मस्ती के शेर नहीं कह सकता था। ताहम हैरत है कि उन्हें ये सरीन गलत बात कहने की हिम्मत कैसे हुई। खैर, इन गलत बयानियों की तो मुझे परवाह ना थी। अलबत्ता ये बड़ी फ़िक्र थी, फ़िक्र ही नहीं, एक प्रबल जिज्ञासा थी कि मेरी शायरी पर लोगों की ज़बान से क्या फतवा निकलता है। हमारी ज़िंदगी के कारनामे की सच्ची दाद मरने के बाद ही मिलती है, क्योंकि उस वक्त वो खुशामद और बुराइयों से पाक साफ होती हैं। मरने वाले की खुशी या रंज की कौन परवाह करता है। इसलिए मेरी कविता पर जितनी आलोचनाएँ निकली हैं, उसको मैंने बहुत ही ठंडे दिल से पढ़ना शुरू किया। मगर कविता को समझने वाली दृष्टि की व्यापकता और उसके मर्म को समझने वाली रुचि का चारों तरफ़ आकाल सा मालूम होता था।
अधिकांश जौहरियों ने एक एक शेर को लेकर उनसे बहस की थी और इसमें शक नहीं कि वो पाठक की हैसियत से उस शेर के पहलुओं को खूब समझते थे। मगर आलोचक का कहीं पता न था। नज़र की गहराई गायब थी। समग्र कविता पर निगाह डालने वाला कवि, गहरे भावों तक पहुँचने वाला कोई आलोचक दिखाई न दिया। एक रोज मैं प्रेतों की दुनिया से निकलकर घूमता हुआ अजमेर की पब्लिक लाइब्रेरी में जा पहुँचा। दोपहर का वक्त था। मैंने मेज़ पर झुककर देखा कि कोई नई रचना हाथ आ जाए तो दिल बहलाऊं। एकाएक मेरी निगाह एक सुंदर पत्र की तरफ़ गई, जिसका नाम था कलाम अख्तर। जैसे एक भोला बच्चा खिलौनों की तरफ़ लपकता है, उसी तरह झपट कर मैंने उस किताब को उठा लिया। उसकी लेखिका मिस आयशा आरिफ थी। दिलचस्पी और भी ज़्यादा हुई। मैं इत्मीनान से बैठकर उस किताब को पढ़ने लगा। एक ही पन्ना पढ़ने के बाद दिलचस्पी ने बेताबी की सूरत अख्तियार की। फिर तो मैं बेसुधी की दुनिया में पहुँच गया। मेरे सामने गोया सूक्ष्म अर्थों की एक नदी लहरें मार रही थी। कल्पना की उठान, रुचि की स्वच्छता, भाषा की नरमी, काव्य दृष्टि ऐसी थी कि हृदय धन धन्य हो जाए। मैं एक पैराग्राफ पढ़ता, फिर विचार की ताजगी से प्रभावित होकर एक लंबी सांस लेता और तब सोचने लगता, इस किताब को सरसरी तौर पर पढ़ना असंभव था। ये औरत थी या सुरुचि की देवी? उसके इशारों से मेरा कलाम बहुत कम बचा था, मगर जहाँ उसने मुझे दाद दी थी, वहाँ सच्चाई के मोती बरसा दिए थे। उसके ऐतराज़ों में हमदर्दी और प्रशंसा में भक्ति थी। शायर के कलाम को दोषों की दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। उसने क्या नहीं किया, ये ठीक कसौटी नहीं। बस यही जी चाहता है कि लेखिका के हाथ और कलम चूम लूँ। सफ़ीर भोपाल के दफ्तर से एक पत्रिका प्रकाशित हुई थी। मेरा पक्का इरादा हो गया कि तीसरे दिन शाम के वक्त मैं मिस आयशा के खूबसूरत बंगले के सामने हरी हरी घास पर टहल रहा था। मैं नौकरानी के साथ एक कमरे में दाखिल हुआ। उसकी सजावट बहुत सादी थी। पहली चीज़ पर निगाहें पड़ी, वो मेरी तस्वीर थी जो दीवार पर लटक रही थी। सामने एक आईना रखा हुआ था। मैंने खुदा जाने क्यों उसमें अपनी सूरत देखी। मेरा चेहरा पीला और कुमलाया हुआ था, बाल उलझे हुए और कपड़ों पर गर्द की एक मोटी तह जमी हुई। परेशानी की ज़िंदा तस्वीर था मैं। उस वक्त मुझे अपनी बुरी शक्ल पर सख्त शर्मिंदगी हुई। मैं सुंदर न सही, मगर इस वक्त तो सचमुच चेहरे पर फटकार बरस रही थी। अपने लिबास के ठीक होने का यकीन हमें खुशी देता है। अपने फूहड़पन का जिस्म पर इतना असर नहीं होता जितना दिल पर। हम बुजदिल और बेहौसला हो जाते हैं।
मुझे मुश्किल से पाँच मिनट गुजरे होंगे कि मिस आयशा तशरीफ़ लाई। सांवला रंग था, चेहरा एक गंभीर घुलावट से चमक रहा था। बड़ी बड़ी नरगिसी आँखों से सदाचार की, संस्कृति की रोशनी झलकती थी। कद मझोले से कुछ कम, अंग प्रत्यंग छरहरे, सुथरे, ऐसे हल्की फुल्की कि जैसे प्रकृति ने उसे इस भौतिक संसार के लिए नहीं, किसी काल्पनिक संसार के लिए सिरजा है। कोई चित्रकार कला की उससे अच्छी तस्वीर नहीं खींच सकता था। मिस आयशा ने मेरी तरफ़ दबी निगाहों से देखा, मगर देखते देखते उसकी गर्दन झुक गई और उसके गालों पर लाज की एक हल्की परछाई नाचती हुई मालूम हुई। ज़मीन से उठकर उसकी आँखें मेरी तस्वीर की तरफ़ गईं और फिर सामने पर्दे की तरफ़ जा पहुँची। शायद उसकी आड़ में छिपना चाहती थी। मिस आयशा ने मेरी तरफ़ दबी निगाहों से देखकर पूछा, आप स्वर्गीय अख्तर के दोस्तों में से हैं? मैंने सिर नीचा किए हुए जवाब दिया, मैं ही बदनसीब अख्तर हूँ। आयशा एक बेखुदी के आलम में कुर्सी पर से खड़ी हुई और मेरी तरफ़ हैरत से देखकर बोली, दुनियाए हुस्न के लिखने वाले? अंधविश्वास के सिवाय और किसने इस दुनिया से चले जाने वाले को देखा है? आयशा ने मेरी तरफ़ कई बार शक से भरी निगाहों से देखा। उनमें अब शर्म और हया की जगह के बजाय हैरत समाई हुई थी। मेरे कब्र से निकलकर भागने का तो उसे यकीन आ ही नहीं सकता था। शायद वो मुझे दीवाना समझ रही थी। उसने दिल में फैसला किया कि इस आदमी मरहूम शायर का कोई करीबी अज़ीज़ है। शक्ल जिस तरह मिल रही थी, वो दोनों के एक खानदान के होने की सबूत थी। मुमकिन है कि भाई हो। वो अचानक सदमे से पागल हो गया है। शायद उसने मेरी किताब देखी होगी और हाल पूछने के लिए चला आया। अचानक उसे ख्याल गुजरा कि किसी ने अखबारों को मेरे मरने की झूठी खबर दे दी हो और मुझे उस खबर को काटने का मौका ना मिला हो। इस ख्याल से उसकी उलझन दूर हुई। बोली, अखबारों में आपके बारे में एक निहायत मनहूस खबर छप गई थी। मैंने जवाब दिया, वो खबर सही थी। अगर पहले आयशा को मेरे दीवानेपन में कुछ था तो वो दूर हो गया। आखिर मैंने थोड़े लफ्ज़ों में अपनी दास्तान सुनाई और जब उसको यकीन हो गया कि दुनियाए हुस्न का लिखने वाला अख्तर अपने इंसानी चोले में है तो उसके चेहरे पर खुशी की एक हल्की सुर्खी दिखाई दी और ये हल्का रंग बहुत जल्द खुददारी और रूप गर्व के शोक रंग से मिलकर कुछ का कुछ हो गया। गालिबन वो शर्मिंदा थी कि क्यों उसने अपनी कदरदानी को हद से बाहर जाने दिया। कुछ देर की शर्मीली खामोशी के बाद उसने कहा, मुझे अफसोस है कि आपको ऐसी मनहूस खबर निकालने की ज़रूरत हुई। मैंने जोश में भरकर जवाब दिया, आपके कलम की ज़बान से दाद पाने की कोई सूरत न थी। इस तनकीद के लिए मैं ऐसी ऐसी कई मौतें मर सकता था।
मेरे इस बेधड़क अंदाज ने आयशा की ज़बान को भी शिष्टाचार और संकोच की कैद से आज़ाद किया। वो मुस्कुराकर बोली, मुझे बनावट पसंद नहीं है। डॉक्टरों ने कुछ बतलाया नहीं? उसकी इस मुस्कुराहट में मुझे दिल लगी करने पर आमादा किया। मैंने कहा, अब मसीहा के सिवाय इस मर्ज का इलाज और किसी के हाथ में नहीं हो सकता। आयशा इशारा समझ गई, हंसकर बोली, मसीहा चौथे आसमान पर रहते हैं। मेरी हिम्मत ने अब और कदम बढ़ाए। रूहों की दुनिया से चौथा आसमान बहुत दूर नहीं है। आयशा के खिले हुए चेहरे से संजीदगी और अजनबियत का हल्का रंग उड़ गया। ताहम मेरे इन बेधड़क इशारों को हद से बढ़ते देखकर उसे मेरी ज़बान पर रोक लगाने के लिए किसी कदर खुददारी बरतनी पड़ी। जब मैं कोई घंटे भर के बाद उस कमरे से निकला तो बजाय इसके कि वो मेरी तरफ़ अपनी अंग्रेज़ी तहजीब के मुताबिक हाथ बढ़ाए, उसने चोरी चोरी मेरी तरफ़ देखा। फैला हुआ पानी जब सिमट कर किसी जगह से निकलता है तो उसका बहाव तेज़ और ताकत कई गुना ज़्यादा हो जाती है। आयशा की उन निगाहों में असमत की तासीर थी। उनमें दिल मुस्कुराता था और जज्बा नाचता था। आह, उनमें मेरे लिए दावत का एक पुरजोर पैगाम भरा हुआ था। जब मैं मुस्लिम होटल में पहुंचकर इन वाक़यात पर गौर करने लगा तो मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि गौ मैं ऊपर से देखने पर यहाँ तक अपरिचित था, लेकिन भीतरी तौर पर शायद मैं उसके दिल के कोने तक पहुँच चुका था। जब मैं खाना खाकर पलंग पर लेटा तो बावजूद दो दिन रात रात भर जागने की नींद आँखों से कोसों दूर थी। जज्बात की कश्मकश में नींद कहाँ? आयशा की सूरत, उसकी खातिरदारियाँ और उसकी वो छिपी छिपी निगाह दिल में एहसासों की एक तूफ़ान सा बरपा रही थी। उस आखिरी निगाह ने दिल में तमन्नाओं की रूम धूम मचा दी थी। वो आरजुएँ जो बहुत अरसा हुआ मर मिटती थी, फिर जाग उठी और आरजुओं के साथ कल्पना ने भी मुंदी हुई आँखें खोल दी। दिल में जज्बात और कैफियत का एक बेचैन करने वाला जोश महसूस हुआ। यही आरजुएँ, यही बेचैनियाँ और यही कोशिशें कल्पना के दीपक के लिए तेल हैं। जज्बात की हरारत ने कल्पना को गरमाया। मैं कलम लेकर बैठ गया और एक ऐसी नज़म लिखी जिसे मैं अपनी सबसे शानदार दौलत समझता हूँ। मैं एक होटल में रह रहा था, मगर किसी न किसी हीले से दिन में कम से कम एक बार ज़रूर उसके दर्शन का आनंद उठाता। गौ आयशा ने कभी मेरे यहाँ तक आने की तकलीफ़ नहीं की तो भी मुझे ये यकीन करने के लिए शहादतों की ज़रूरत ना थी कि वहाँ किस कदर सरगर्मी से मेरा इंतज़ार किया जाता था। मेरे कदमों की पहचानी हुई आहटें पाते ही उसका चेहरा कैसे कमल की तरह खिल जाता था और आँखों से कामना की किरणें निकलने लगती थीं।
यहाँ छः महीने गुजर गए। इस ज़माने को मेरी ज़िंदगी की बाहर समझना चाहिए। मुझे वो दिन भी याद है जब मैं आरज़ुओं और हसरतों के गम से आज़ाद था। मगर दरिया की शांतिपूर्ण रवानी में थिरकती हुई लहरों की बाहर कहाँ। अब अगर मोहब्बत का दर्द था तो उसका प्राणदायी मज़ा भी था। अगर आरज़ुओं की घुलावट थी तो उनकी उमंग भी थी। आह, मेरी ये प्यासी आँखें उस रूप के स्रोत से किसी तरह तृप्त न होती। जब मैं अपनी नशे में डूबी हुई आँखों से उसे देखता तो मुझे एक आत्मिक तरावट सी महसूस होती। मैं उसके दीदार के नशे से बेसुध सा हो जाता और मेरी रचना शक्ति का तो कुछ हद हिसाब ही न था। ऐसा मालूम होता था कि जैसे दिल में मीठे भावों का सोता सा खुल गया। अपनी कवित्व शक्ति पर खुद अचंभा होता था। कलम हाथ में ली और रचना का सोता सा बह निकला। नैरंग में ऊँची कल्पनाएँ ना हो, बड़ी गूढ़ बातें ना हो, मगर उसका एक एक शेर प्रवाह और रस, गर्मी और घुलावट की दात दे रहा है। ये उस दीपक का वरदान है जो अब मेरे दिल में जल गया था और मुझे रोशनी दे रहा था। ये उस फूल की महक थी जो मेरे दिल में खिला हुआ था। मोहब्बत रूह की खुराक है। ये अमृत की बूंद है जो मरे हुए भावों को ज़िंदा कर देती है। मोहब्बत आत्मिक वरदान है। ये ज़िंदगी की सबसे पाक, सबसे ऊँची मुबारक बरकत है। यही अक्सीर थी जिसकी अनजाने ही मुझे तलाश थी। वो रात कभी नहीं भूलेगी जब आयशा दुल्हन बनी हुई मेरे घर में आई। नैरंग उसकी मुबारक ज़िंदगी की यादगार है। दुनियाए हुस्न एक कली थी। नैरंग खिला हुआ फूल है और उस कली को खिलाने वाली कौन सी चीज़ है? वही जिसकी मुझे अनजाने ही तलाश थी और जिसे मैं अब पा गया था। तो दोस्तों, आशा करती हूँ प्रेमचंद जी की ये छोटी सी कहानी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। दोस्तों, ज़्यादातर जो कलाकार लिखते हैं या जो कविता कवियों के द्वारा की जाती है या जो शेर व शायरी शायर लिखता है, उसमें हम जब सुनते हैं हमें लगता है कि इस शेर में या इस कविता में इसके जीवन की ही एक झलक मिल रही है। हमारी इस कहानी के मुख्य किरदार की भी कुछ ऐसी ही कहानी है, जिन्होंने एक बार अपने मरने की खबर अखबार में दे दी, क्योंकि वो काफ़ी दिन से बेचैन थे और उन्हें ये लग रहा था कि जितनी मेहनत वो कर रहे हैं लिखने में शायद उनको उसकी उतनी दाद नहीं मिल पा रही है या फिर शायद उनकी उस प्रकार तारीफ़ नहीं हो पा रही है। तो उन्होंने अपने मरने की खबर अखबार में दे दी और जब उन्हें पता चला कि उनके तो कई सारे दाद देने वाले और कई सारे उन्हें प्यार करने वाले लोग ऐसे हैं जो उनके मरने के बाद में अपना दिल खोल कर उनकी तारीफ़ें कर रहे हैं।
उनकी शायरी और उनकी लेखनी को सराह रहे हैं। इतनी सराहना तो किसी ने उनके जीते जी नहीं की थी। और इन्हीं में शामिल थी एक मोहतरमा, जिनका नाम आयशा था। आयशा ने जो उनके बारे में लिखा था, वो सब कुछ पढ़कर और वो सब कुछ देखकर शायर का दिल खिल उठा और उन्होंने जाके आयशा से मिलना निश्चित किया। आयशा से मिले भी, उनसे मिलते ही प्रेम भी हो गया और उनसे शादी भी कर ली। और इसी तरीके से उनके जीवन में फिर से शायरी का एक नया रंग आ गया। तो दोस्तों, जल्दी ही आप लोगों से फिर से मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। फ़िलहाल मैं आप सब लोगों से विदा लेती हूँ। आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार।